Hollywood actress Gigi Hadid का सपना पूरा किया बॉलीवुड के एक्टर varun dhawan ने। नमस्कार, मैं सृष्टि आप सबका स्वागत करती हूं bollywood spy में। वेल, जैसा कि आपको बता दूं कि रिसेंटली ही नीता अंबानी और मुकेश अंबानी ने एक कल्चरल सेंटर इवेंट ऑर्गेनाइज किया, जिसमें कि बॉलीवुड के कई सारे सितारे हमें नजर आए। इवेंट की बॉलीवुड ही नहीं बल्कि हॉलीवुड के भी कई सितारे हमें इस इवेंट में नजर आए। ऐसे में बात की जाए तो इस इवेंट के दौरान कुछ ऐसी चीज़ें हुई जिसके बाद कि varun dhawan को सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा ट्रोल किया गया। जी हाँ, आपको बता दूं कि Nita Mukesh Ambani cultural centre event के दौरान जब varun dhawan अपना परफॉर्मेंस दे रहे थे तो उस दौरान ही gigi hadid वहां पर आई और ऐसे में जिस तरीके का अगर उनका गेस्चर देखा जाए तो उनको देखकर ये साफ तौर पर जाहिर हो रहा था कि बहुत ही कंफर्ट जोन में थे और varun dhawan gigi hadid को गोद में उठाते हुए उन्हें किस करते हुए नजर आए। लेकिन सोशल मीडिया पर फैंस जो हैं वो अपना गुस्सा दिखाते हुए नजर आए कि gigi hadid की यहाँ पर बेइज्जती हुई है और gigi hadid के साथ वरुण ने ज़बरदस्ती की है। और ऐसे में आपको बता दूं कि ये सारी चीज़ें प्री प्लान थी, ऐसा ही varun dhawan ने क्लैरिफाई किया और साथ ही साथ gigi hadid को भी इस बारे में सारी जानकारी थी। ऐसे में आपको बता दूं कि रिसेंटली ही gigi hadid ने भी अपने सोशल मीडिया इंस्टाग्राम पे के थ्रू ये साफ तौर पर अपने फैंस को जाहिर कर दिया है कि varun dhawan ने gigi hadid का एक बहुत बड़ा बॉलीवुड का सपना पूरा किया है। जी हाँ, कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं जिसमें कि varun dhawan gigi hadid को गोद उठाते हुए नजर आ रहे हैं और इन्हीं तस्वीरों को लेकर gigi hadid का कहना है कि वरुण के कारण ही उनका बॉलीवुड का ये सपना पूरा हुआ। वेल, आखिरकार इन चीज़ों से ये तो क्लैरिफाई हो चुका है कि ये चीज़ें ज़बरदस्ती ना ही varun dhawan की तरफ से थी और ना ही gigi hadid की तरफ से। वेल, इस पर आपके क्या कुछ है रिएक्शन कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।